नमस्कार, Deepa Amin food and life में आपका स्वागत है। तो फिर मैं आज राइस का ही आइटम बनाने जा रही हूँ। बहुत सारे राइस के आपको बताया, कोकोनट राइस, इमली rice, lemon rice, curd rice. तो अभी हम बनाने जा रहे हैं ग्रीन मटर राइस। हाँ तो उसके लिए हमें राइस ही ग्रीन करना है। तो उसके लिए ये राइस है, ये राइस को हमेशा पहला भी मैंने बताया कि ऐसा खुला रखना है बस। अगर हमको कुछ ऐसा राइस बनाना है तो राइस पकाने के टाइम पे ऐसा सिंगल सिंगल होना चाहिए, ऐसा ध्यान रखने का, ओके। अभी आ, मसाला बनाना है उसका। हाँ तो अभी उसके मसाले के लिए ये मिर्ची है ग्रीन, फिर मटर ग्रीन, फिर ये धनिया पत्ता ग्रीन, और अदरक तो ग्रीन नहीं है बट थोड़ा सा अदरक डालने का टेस्ट के लिए। फिर ये ये पीसने के लिए है डालना है, और ये तड़के में डालना है मटर, और फिर जीरा, एक लवंग, एक काला मिरी और एक दालचीनी, थोड़ा सा तेल और स्वाद अनुसार नमक। तो हमें इस राइस को ग्रीन बनाना है, ये वाइट राइस है, उसको हम ग्रीन बनाना है। तो उसके लिए अभी हम इसको क्या करना है कि इसको मिक्सर में हमें पीस लेने का ये सब। हम्म पीसने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। हाँ अभी पीसने के बाद ऐसा दिखेगा, थोड़ा दरदरा पीसने का। फिर अभी मैंने कढ़ाई गरम करने के लिए रखा है, तो कढ़ाई में ये हम डालेंगे तेल। हाँ ऑयल, बहुत ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा ऑयल डालने का। फिर ऑयल गरम करके देखने का गरम हो गया है क्या नहीं। हाँ, ऑयल गरम हो गया। अभी हम ये सारा लवंग, एक काला मिरी और सब डाल देने का। हाँ तो डाल दिया। तो उसमें हम थोड़ा सा नींबू डालना है तड़के में, मैं भूल गई थी नींबू डालने के लिए, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, टेस्ट के लिए। तो अभी ये डाल दिया। तो अभी इसके अंदर हम ये पिसा हुआ क्या क्या पिसा, अदरक लहसुन, एकदम अदरक और लहसुन एकदम थोड़ा, एक ही लहसुन का ये, और फिर अदरक एकदम थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं। हाँ गैस बारीक रखने का, आ, उसका कलर चेंज नहीं होने देने का, तो इसलिए गैस बारीक रखने का। और ये डालना है इसके अंदर मटर। हाँ थोड़ा सा इसको मटर को थोड़ा नरम होने तक थोड़ा सा भूनने का, ज़्यादा नहीं। ज़्यादा भुनोगे तो कलर चेंज होएगा। ये स्वाद अनुसार नमक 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 नमक, इसके बिना तो कुछ नहीं भाई, इसके बिना स्वाद ही नहीं। तो देखिए ग्रीन कलर है ना, हाँ, गैस बारीक करके थोड़ा सा ऐसा एक दो तीन मिनट बस, ज़्यादा पकाने का नहीं, उसका कलर चेंज नहीं करना है हमें। अभी देखिए, हाँ अभी पक गया थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा। और अभी थोड़ा सा नींबू निचोड़ लेने का, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा, क्योंकि टेस्ट आना चाहिए ना, ऐसा कुछ तो है ना। तो थोड़ा सा नींबू निचोड़ने का और फिर हमें डालना है इसके अंदर राइस। हाँ राइस डाला। अभी देखिए अच्छे से इसको घुमा देने का राइस को। हाँ पूरा ग्रीन कर देने का राइस को। ये अपना ग्रीन मसाला का ग्रीन मटर राइस रेडी हो गया। हाँ आपको ग्रीन दिख रहा है ना, ये देखिए ग्रीन ग्रीन कलर। हाँ तो खाने में तो एकदम सुपर है ये, कलर भी तो है ही है, बट खाने में भी बहुत सुपर है। अगर आपको ये डिश अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर और।